हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel Puzzlemania With Ankur में। जैसा कि आज की सारी शिफ्ट आपकी हो चुकी हैं I B P S R R B clerk की, और एग्ज़ाम के पहले काफ़ी सारे स्टूडेंट परेशान थे कि यार एग्ज़ाम कैसा आएगा, कहीं वही प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े जो R R B P O pre में करना पड़ा था। देखो आज एग्ज़ाम हुआ है और काफ़ी सारे स्टूडेंट बता रहे हैं कि उतनी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ी जितनी R R B P O pre में करनी पड़ी थी। और उन्होंने बताया कि काफ़ी ज़्यादा आसान एग्ज़ाम आया था, बहुत ही ज़्यादा आसान था, कुछ ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिले हैं और उनके attempt जो हैं वो काफ़ी अच्छे रहे हैं। मतलब कि यहाँ तक कि 80 आउट ऑफ 80 भी बहुत सारे स्टूडेंट करके आए हैं। तो आप समझ सकते हो कि एग्ज़ाम का लेवल कैसा था। अब बात कर ली जाए ना, तो आपको I B P S R R B clerk में 65 तक देखा जाए तो कोई कंपटीशन है नहीं। अगर आप अर्थमेटिक के पोर्शन को अवॉइड कर देते हो तो 65 तक आसानी से सभी स्टूडेंट बना सकते हैं। लेकिन मेन कंपटीशन जो है वो अर्थमेटिक का ही हो जाता है, क्योंकि पीओ में हम क्या करते थे, अर्थमेटिक को अवॉइड कर देते थे, तब भी हम सिलेक्शन ले सकते थे और पोर्शन से नंबर निकाल कर। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, अर्थमेटिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ तक ये कहेंगे कि सबसे ज़्यादा जो मेन कंपटीशन है ना वो अर्थमेटिक का ही है। तो आप समझ सकते हो कि जिसकी बहुत अच्छी अर्थमेटिक की प्रैक्टिस है वो 80 आउट ऑफ 80 भी कर कर आ रहा है, जिसकी थोड़ी कम है वो 76 77 भी कर कर आ रहा है, और जिसकी बिल्कुल नहीं है लेकिन बेसिक्स आते हैं अर्थमेटिक के तो वो भी 72 73 74 कर कर आ रहे हैं। तो समझ सकते हो कि कितना आसान एग्ज़ाम आया था और कितने आसान क्वेश्चन थे मिसलेनियस के। आप जितना थोड़ा अवॉइड कर देते हो ना कि यार मिसलेनियस आ रहा, मिसलेनियस आ रहा, बहुत ही ज़्यादा आसान थे, हर चैप्टर से लिया गया, बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन थे, आप आसानी से बना लोगे, आपका जो टाइम बचेगा ना उसमें आप बना लोगे आसानी से। जिसकी बिल्कुल प्रैक्टिस नहीं है वो भी छः सात क्वेश्चन बना लेगा। तो आप सम, आप बिल्कुल उसको इतना उसको लेकर परेशान ना हो, ठीक है। अब जिसके आज एग्ज़ाम हो चुका वो पूछ रहे हैं सर सेफ attempt कितना रहेगा। देखो 70 प्लस जो भी 100% एक्यूरेसी के साथ कर कर आया है वो सेफ attempt माने जाएंगे। तो जिसके भी 72, 73, 74 हैं वो सेफ attempt में हैं, ठीक है। अब देखा जाए जिसका आने वाली शिफ्ट में एग्ज़ाम है, कल की शिफ्ट में एग्ज़ाम होगा, 26 में होगा, अब वो परेशान होंगे यार आज की शिफ्ट में लोग 76, 77, 80 आउट ऑफ 80 करके आ रहे हैं, मुझे भी इतना करना है। देखो दोस्तों ये बिल्कुल मत सोचो। देखो आज का एग्ज़ाम आसान था तो आप नहीं कह सकते कि यार आने वाली शिफ्ट में एग्ज़ाम टफ नहीं हो सकता, थोड़ा सा मॉडरेट भी हो सकता है, लेकिन लेवल वैसे देखा जाए तो ऐसा ही रहेगा, ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। अगर मान लेते हैं मॉडरेट आ गया और आप सोचोगे कि मुझे 76, 77 करके ही आना है, और आपके अगर लास्ट मिनट तक आपके उतने attempt नहीं हो पाए, 70 ही हो पाए, तो आप सोचोगे यार मेरे 2-3 क्वेश्चन कम है, आप एक्स्ट्रा लगा दोगे तो आपके जितने चांस बन रहे होंगे ना वो भी नहीं बनेंगे। तो आप जितने कर कर आओगे ना, जितने भी आपके बनते हैं 70, 72 उतने ही करके आना, कोई एक्स्ट्रा लगाने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल। और देखो पेपर ऐसे ही रहेगा, आप बिल्कुल प्रेशर बिल्कुल आप प्रेशर मत लीजिए, बिल्कुल ऐसे ही एग्ज़ाम रहेगा। क्या चेंजेस करेंगे? किसी में सेटिंग अरेंजमेंट में, किसी में सर्कुलर आई थी, किसी में स्क्वायर आ जाएगी, स्क्वायर वाली आ जाएगी, किसी में आ, क्या कहते हैं मंथ बेस्ड पजल आई थी, किसी में बॉक्स वाली आ जाएगी, डीआई में किसी में बार ग्राफ वाली आ जाएगी, किसी में टेबुलर आ जाएगी, किसी में पाई चार्ट वाली आ जाएगी, किसी में नंबर सीरीज मिसिंग वाली आई थी, किसी में रॉन्ग आ जाएगी, किसी में क्वाड्रेटिक पूछ लेंगे। बस ऐसा ही आएगा और कुछ चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। और बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन आ रहे हैं, आप आसानी से बना लोगे, आपको इंटरफेस की भी उतनी प्रॉब्लम नहीं होगी, आप उतना टाइम वेस्ट नहीं होगा, क्योंकि आप R R B P O pre दे चुके हो तो आपको पता है कि कैसा इंटरफेस आ रहा है। तो आप बिंदास होकर जिनका आने वाली शिफ्ट में है आप दीजिए। हाँ, थोड़ी सी आप प्रैक्टिस ज़रूर अर्थमेटिक कर लीजिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वही है। छोटे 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 जो क्वेश्चन है ना वो आप लगा कर ज़रूर जाइए, जिसका कल की शिफ्ट में है और जिसका ट्वेंटी सिक्स में है। और जो आज एग्ज़ाम दे चुके हैं तो आप कमेंट में ज़रूर बताएँ कि आपने कितने क्वेश्चन attempt किए हैं, आप किस स्टेट्स में आपने एग्ज़ाम दिया था, तो आप ज़रूर कमेंट में बताएँ। और एक safe attempt 70 प्लस कहेंगे, 70 प्लस आपके जितने भी लोग कर कर आए हैं वो safe attempt हैं। और cut off की बात कर ली जाए तो 70 प्लस ही रहने वाली है, क्योंकि तो लास्ट ईयर आपको पता है cut off बहुत हाई रही थी, कहीं कहीं 76 77 भी रही थी और 74 75 भी रही थी, तो आपको पता है कि cut off 70 प्लस ही रहने वाली है। हाँ, इंटरफेस की वजह से एक दो नंबर का डिफरेंस हो सकता है, लेकिन ज़्यादा नहीं होगा, तो भी 70 प्लस ही रहेगी। तो आप एक, देखो जितने भी आप करके आओ तो बस एक्यूरेसी के साथ ज़रूर कर कर आना, बिल्कुल एक्यूरेसी को बिल्कुल भी गड़बड़ मत होने देना कि आप एक दो एक्स्ट्रा लगा दो, बिल्कुल नहीं, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ जितने भी आप कर कर आओ। और जिसका आने वाली शिफ्ट में एग्जाम है सबको बिल्कुल ऑल the best है, बिल्कुल अच्छा करके आना और बताना कि कितने आप कर कर आए हो। और जो आज दे चुके हैं आप ज़रूर कमेंट में बताएं कि कितने क्वेश्चन आप कर कर आए हो। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।